दोस्तो तालिवान से पूछा गया कि आपका सबसे इंपोर्टेंट पार्टनर कौन है तो इस पर तालिवान ने जबाब दिया कि हमारा सबसे इंपोर्टेंट पार्टनर चीन है वही पर पाकिस्तान का किसी भी तरका उन्होंने जिक्र नहीं किया आखिरकार तालिवान के लि उसका सबसे ज़्यादा important partner है वहीं चीन की तरफ से तालिबान को ये hint मिला है कि वो तालिबान को financially add provide करेगा यानि कि financial support देगा तालिबान को चीन के financial support की क्या ज़रूरत पढ़ने लगी आखिरकार क्या मांज़रा है जिसके लिए तालिबान चीन से financial support चाहता है तो आपको बता दें कि US ने जहां US ने अफगानिस्तान के तकरीवन 10 billion dollar जहां 10 billion dollar जो की forex reserve थे उसको block कर रखा है जहां तालिबान से पहले जितनी भी सरकारे थी अफगानिस्तान में जहां चाहे असरफ गनी की हो चाहे किसी और सरकार की हो उन सभी ने अभी तक जितने भी अपने products को बाहरी देशों में export किया उसे जितने भी उन पर customs duty लगा कर पैसे कमाए चाहे वो fruits हो nuts हो अफगान rugs हो या wool हो cotton हो इन सभी चीजों को बाहरी देशों में वो export करते थे और उसे जो उस पर custom duty लगाया जाता था उसे जो taxes के पैसे आते थे उसे अपने बचात यानि की reserve में रखते थे और reserve रखने के लिए उन्होंने the federal reserve bank of new york के यानि की वहां के bank में उन्होंने अपना पैसा US dollar में saving करना start कर दिया था वो जो पैसे थे उन सभी पैसों से तकरीबन अभी तक 9.5 billion dollar हो चुका था और बात कर लिए जाए तो आपको पता होगा की अफगानिस्तान की कुल अबादी 3.8 करोड है और इसका एक साल का जो budget होता है वो तकरीबन 5.5 billion dollar का होता है जिहां एक साल का जो अफगानिस्तान का budget होता है वो 5.5 billion dollar का होता है जिसमें से अफगानिस्तान की तकरीबन 9.5 billion dollar का होए दा federal bank of new york जिहां the federal reserve bank of New york में उन्होंने saving कर रखी थी लेकिन जब तालिबान की सरकार आई तो यूएस ने उन पैसों को ब्लॉक कर दिया वैसे तालिबान ये सोच रहा था कि अगर वो दो फेडरल रिजर्ब बैंक आफ नियॉर्क से एगर 9.5 बिलियन डॉलर की जो मेनेटरी रिजर्ब पैसे हैं जहां अगर वो वापस मिल जाते हैं तो अफगनिस्तान का बजट तो 5.5 बिलियन डॉलर है दो साल हमारा काम तो ऐसे ही निकल जाएगा बाद मा कि हम आगे समाली लेंगे लेकिन दोस्तों यूएस ने पहले ही उन पैसों को ब्लॉक कर दिया जिसकी वैसे तालिवान के लिए काफी बड़ी प्रॉब्लम क्रियेट हो गई वेल दोस्तों इस सिचुएशन को देखते हुए साफ कहा जा सकता है कि तालिवान को पैसों की सक्त जरूरत है क्योंकि अभी फिलहाल देश तो उन्होंने कबजा लिया लेकिन उसके जो पैसे होते थे जो बजट के पैसे रखे गए थे वो नियॉर्क में रखे गए थे और वो भी यूएस डॉलर में उन सभी पैसों को अब वापस निकालना यूएस के परमीशन के बेगर पॉसिवल नहीं है तो ऐसे में अब तालिवान को लग रहा है कि इसके लिए उन्हें पैसों की जरूरत है देश चलाने के लिए और वो चीन से इसके लिए मदद भी लेंग जो की भारत पाकिस्तान और चाइना इन सभी से काफी नजदीक भी है इस एयर बेस काफी बड़ा एयर बेस है यूएस का बनाया हुआ एयर बेस था काफी बड़ा एयर बेस था और इस एयर बेस को अब चीन चाहता है कि वो एयर बेस उनका हो और साथी साथ ये भी बात साम होने वाला है उसी के मुताबिक वो तालिवान को अपना support प्रोवाइड करेगा financial support प्रोवाइड करेगा तो ऐसे में तालिवान का चीन जो है इस तरह से मदद करने वाला है और इसलिए तालिवान जो है तो कह रहा है कि इन दिनों चीन जो है उसका सबसे important partner है वेल दोस्तो फिलाल इसको देखते हुए साफ कहा जा सकता है कि तालिबान के लिए जहां पर यह काफी बड़ा फाइदा दिख रहा है वहीं चीन के लिए भी काफी बड़ा इसमें फाइदा है बगराम airbase से कैसा airbase है जहां से वो भारत के लिए काफी बड़ी problem create कर सकता है वो भारत के काफी नजदीक है और काफी बड़ा airbase है यहां तक कि तालिबान चीन का कटपुतली बन चुका है आपको बड़ा दें कि चीन कहेगा तालिबान को कि भाई कस्मीर मुद्दे को फिर से उठाओ कस्मीर इशू को फिर से raise करो तो तालिबान इसमें भी पीछे नहीं हटने वाला है इस मुद्दे को फिर से वो raise करना start कर देगा और हाली में इसका सबसे बड़ा सबुत यह है कि तालिबान के जो स्पोक परसन हैं सोहिल साहीन उन्होंने statement दी थे कि वो कस्मीर इशू को लेकर भी इशू को raise कर सकते हैं उनका पूरा अधिकार है कि कस्मीर इशू को लेकर अगर आप यह वीडियो यूटूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वहीं आप अगर वे वीडियो फेसुक पे देख रहे हैं तो पेज को follow कर लिजिए जिससे आपको हर वीडियो को notification मिलता रहेगा मिलते हैं अगली नई रिपोर्ट में जो की होगा आपके लिए काफी खास